आरोप सीमो कोठी पर अनिल गोस्वामी ने लिए नौकरी लगवाने के वज में 7000 रुपे, 2000 नहीं दिये तो नौकरी से निकाला सहाब मुझे नौकरी दिलाने के नाम पर सीमो की घर पर 7000 रुपे लिए नौकरी दिने वाले ने कहा था कि एक साल तक उसे नौकरी मिलेगी लेकिन तीन महीने पहले ही मुझे हटा दिया जब मैंने अपने दिये हुए रुपे मांगे तो कह दिया कि वापस नहीं होंगे सुनील पुत्र बल्राम शाकी निवासी कमडागंजु घौसीपुरा ने बताया कि HMS कंपणी जो की शिपुरी जिले में स्वक्षिता सर्विक्षन का काम कर रही है इसके अनल गोस्वामी और प्योशसन ने इंटर्व्यू रिया था और ये इंटर्व्यू सीमो साहा के घर पर हुआ था नौकरी देने के नाम पर उसे साथ हजार रुपे बस हुला गया और कहा कि एक साल तक तुम ये काम कर सकोगे लेकन तीन महा पहले ही निकाल दिया आपको बता दे कि तीन महा में ही नौकरी से निकालने के कारण अब पीड़त काफी जादा परिशान है और कहा कि दो हजार रुपे और दो तभी आगे नौकरी कर पाएंगे जब मैंने अपने दिये हुए साथ हजार रुपे वापस मानने तो उन्होंने इंकार कर दिया और मुझे मेरे रुपे वापस दिलवाय जाएं ऐसी मांग पीड़त ने थी है पैसे किसने लिए अनिल्गो सौमी जे कौन है माप बापे जी साथ काना बनाते हैं किसका बनाता सीओ मसर के आप पर तो सीओ मुसाप के गड़ पर इंटरवु हुआ अहां उन्हीं के आप उगा था पैसी लिए उस नहीं पैसे घर पे लिए ते कितने लोगों से लिए थे मेरे साथ यार रोपे लिए एया किया भू कर तो थो यह बोलाता के एक साल का टेक À है इसमें काम मिलेंगा तो क्या वर्क काम दी नगेघा मेरा जी कुछ ता सर्वे की तीना उसमें काम था सवच्छ सर्वे चल तो आप कहां पर कर रहे थे पूरा सहर में चल राध चल था ना सर्वे अपको मिली सर्विस ता मिली थी सर लेकिन एक माँ पर प्रेसे ले रहे थे मेरे से अब अटादी है सर्वे कि दो जार और रुपे और ले रहे थे वह जो इस वह जो इस अब आपको आठ एक साल के लिए रखा तो तीन महीने में इस तर मेन बाप इस ही मांगे थे पौन भी किया था उन्होंने तो वह कर रहे का पाप पैस तूरी ना होते है ऐसे जी बोल रहे थे अब के गर पर अटेवी ओक अब कर में पाइसे लिए और पाइसे लिए वह जोइनिंग ओई पर तो आपरा काम करते ही उगिया आवसे को इसी दलाल के मात्यम थे अज़ते हैं